नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब के एजुकेशनल चैनल Art-gyan-kala में। आज हम आपको म्यूजिक, म्यूजियम की शुरुआत कब हुई और म्यूजियम डे कब मनाया जाता है, इन सभी के बारे में बताएंगे, जो कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये इम्पोर्टेंट हैं। ठीक है, तो हम देखते हैं कि म्यूजियम की शुरुआत कब हुई। तो म्यूजियम शब्द की उत्पत्ति जो है वो ग्रीक भाषा से हुई। ठीक है, तो वो ग्रीक भाषा से हुई और माउसियन शब्द से हुई, जिसका अर्थ है एकांत में अध्ययन करने का, एकांत में अध्ययन करने का मंदिर। विश्व का प्रथम म्यूजियम अलेक्जेंड्रिया में तीसरी ईसा से पहले बनाया गया था। इसमें शोधकर्ताओं का को ज्ञान प्रदान करने वाली विश्व की अनेक वस्तुओं का संग्रह किया गया था। इसके बाद ऐसे म्यूजियम की स्थापना हुई जिसमें विविध यंत्र, जानवरों की खालें, हाथ, दांत आदि रखे जाते थे। ठीक है, और म्यूजियम उन्नीसवीं शताब्दी में राजा महाराजाओं ने म्यूजियम की शुरुआती स्थापना में विशेष सहयोग दिया था। फ्रांस की राज्य क्रांति के बाद म्यूजियम सामान्य व्यक्तियों के लिए खोल दिया गया था। 1830 में जर्मनी के बर्लिन शहर में फाल्टेस म्यूजियम का निर्माण हुआ था। 1830 में, ये जो 1830 में जर, बर, जर्मनी के बाल्जेन बर्लिन में फाल्टेस म्यूजियम का स्थापना हुआ था। आधुनिक ढंग का सबसे पुराना संग्रहालय जो है वो ऑक्सफोर्ड में है। ठीक है, अगर पूछ लेता है कि आधुनिक ढंग का सबसे पुराना संग्रहालय, तो वो ऑक्सफोर्ड, हम ऑक्सफोर्ड को दिखाएंगे। ठीक है, और ऑक्सफोर्ड में है जो सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में बना था ये ऑक्सफोर्ड वाला। ठीक है, ऑक्सफोर्ड में सबसे पुराना संग्रहालय, आधुनिक ढंग का सबसे पुराना संग्रहालय ऑक्सफोर्ड में है जो सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में बना था। और 1874 में स्थापित American museum of natural history को सबसे बड़ा म्यूजियम दर्जा दिया गया। तो अमेरिका में जो है, ठीक है, 1874 में स्थित था American museum of natural history, सबसे बड़ा म्यूजियम का दर्जा मिलता है। और म्यूजियम में अनेक दुर्लभ वस्तुएं संग्रहित होती हैं। म्यूजियम में अनेक दुर्लभ वस्तुएं संग्रहित होते हैं, इसलिए उन्हें विशेष सुरक्षा प्रदान की जाती है। ठीक है, तो ये रहा म्यूजियम की शुरुआत कैसे हुई। और इसके बारे में अब हम देखें म्यूजियम डे कैसे मनाया जाता है, कब मनाया जाता है। तो भारत में म्यूजियम की शुरुआत और म्यूजियम डे सभी को हम देखेंगे। ठीक है, तो म्यूजियम डे की शुरुआत कब हुई ये देखें। तो म्यूजियम के प्रति लोगों में जागरूकता लाने, संरक्षित करने में लोगों को योगदान देने के लिए संयुक्त राष्ट्र इंटरनेशनल म्यूजियम डे मनाया जाने की, मनाया जाने लगा, मनाने की शुरुआत की गई थी। ठीक है, और प्रथम बार म्यूजियम डे उन्नीस सौ तिरासी में मनाया गया था। ये पूछ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उन्नीस सौ तिरासी में प्रथम बार म्यूजियम डे मनाया गया था। और प्रतिवर्ष 18 मई को वर्ल्ड म्यूजियम डे मनाया जाता है। म्यूजियम डे कब मनाया जाता है? विश्व म्यूजियम डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड म्यूजियम डे तो 18 मई को म्यूजियम डे मनाया जाता है। और बात आती है भारत में म्यूजियम का इतिहास क्या रहा, तो हम देखते हैं कि भारत में म्यूजियम का इतिहास काफ़ी पुराना है। भारत का प्रथम म्यूजियम जो है वो कलकत्ता में है। 1814 ईस्वी में कलकत्ता में स्थापित हुआ था म्यूजियम। सबसे पुराना म्यूजियम जो है 1814 ईस्वी में कलकत्ता में स्थापित किया गया था। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल द्वारा स्थापित यह म्यूजियम एशिया का सबसे पुराना और सबसे बड़ा म्यूजियम है। एशिया का सबसे पुराना और सबसे बड़ा ये म्यूजियम है कलकत्ता में, जो कि 1814 में स्थापित किया गया था। इस म्यूजियम को इस उद्देश्य से स्थापित किया गया था जिससे यहाँ की कलात्मक वस्तुओं को संग्रहित किया जा सके, संग्रह कर देश में बाहर ले जाया जा सके। ठीक है, संग्रहित करके देश से बाहर ले जाने के लिए इस म्यूजियम की स्थापना की गई थी। और इस म्यूजियम में संग्रहित कई, इस म्यूजियम में संग्रहित कई दुर्लभ व कलात्मक वस्तुओं को अंग्रेज शासकों द्वारा इंग्लैंड भेज दिया गया था। ठीक है, बंगाल में जो ये इसमें आप देखें Asiatic society of the Bengal, ये सौ का ये डाक टिकट भी है। ठीक है, ये एक, एक रुपये का डाक टिकट ये है। तो इसमें जो ये म्यूजियम छापा गया है, ये म्यूजियम इसीलिए संग्रहित किया जाता था कि जिसे संग्रहित करके इसे इंग्लैंड लेके जाया जा सके अंग्रेज़ों द्वारा। ठीक है, तो दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करें। Thank you.